jharkhand current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम देखेंगे झारखंड कैबिनेट के फैसले 2021-22 में। झारखंड कैबिनेट के जो भी फैसले लिए गए हैं, झारखंड कैबिनेट के द्वारा जो भी महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं, सारे के सारे फैसलों को आज हम कवर करेंगे और आज इसी वीडियो में आपको याद भी कर लेना है सारी की सारी चीजों को। स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल परीक्षा हॉल्ट 247 में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में परीक्षा हॉल्ट 247 को शेयर कीजिएगा, जिससे हमें मोटिवेशन मिलेगी आप तक अच्छे से अच्छे content exam point of view से जो सबसे बेस्ट कंटेंट होगा उसे आप तक पहुंचाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं झारखंड कैबिनेट के फैसले। ये मैगजीन है स्पर्धा पब्लिकेशन की जो मैगजीन है, उससे ये झारखंड कैबिनेट के फैसले को हम यहाँ पर कवर करेंगे और इसके बाद एग्जाम से पहले पहले तक जितने भी इंपॉर्टेंट मैगजीन्स हमारे हिसाब से लगेगा वो आपके लिए यहाँ पर कवर करवा दिया जाएगा और आपको इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है परीक्षा हॉल 247 के टेलीग्राम चैनल से, वहाँ से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे और इसके बाद ये, अ, जो वीडियो है इसे आप सुन लीजिएगा तो आपको पू-, आपका पूरा का पूरा करंट अफेयर्स झारखंड से रिलेटेड कवर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं झारखंड कैबिनेट के फैसले 2021-22 में जो लिए गए हैं। सबसे पहले यहां पर देखिए लिखा हुआ है 6 जनवरी 2021, बिजली खरीद के, बिजली खरीद के त्रिपक्षीय करार से झारखंड अलग। बिजली खरीद के त्रिपक्षीय करार से झारखंड अलग, क्या है इसमें देखते हैं। झारखंड कैबिनेट ने दो बड़े फैसले लिए। 6 जनवरी 2021 की यह बात है। बिजली खरीद के लिए त्रिपक्षीय करार से झारखंड अलग हो गया। झारखंड कैबिनेट ने दो बड़े फैसले लिए। पहला, झारखंड ने बिजली खरीद के लिए ऊर्जा मंत्रालय, रिजर्व बैंक और राज्य सरकार के बीच, याद रखिएगा ये तीन त्रिपक्षीय करार कैसे है, ऊर्जा मंत्रालय, रिजर्व बैंक और राज्य सरकार के बीच हुए त्रिपक्षीय करार से स्वयं को अलग करना और दूसरा झारखंड कंबाइंड एग्जामिनेशन रूल्स 2021 को मंजूरी देना। राज्य के एससी एसटी महिलाओं और 15वें वित्त आयोग व संविधान के तहत मिलने वाली राशि से राज्य के एससी एसटी महिलाओं और 15वें वित्त आयोग व संविधान के तहत मिलने वाली राशि से बिजली कंपनियों का बकाया चुकाने के लिए कटौती की गई और सरकार ने इसे एक तरफा पाया, इसीलिए कैबिनेट ने करार से अलग होने का फैसला लिया है। तो आप यहां पर ध्यान से देख लीजिएगा कि बिजली खरीद के जो त्रिपक्षीय करार से झारखंड अलग हो गया। आगे देखते हैं, combined civil services examination rule मंजूर। Combined civil services examination rule को मंजूरी दी गई 6 जनवरी 2021 को। जेपीएससी परीक्षा में हर बार उठते विवाद को देखते हुए, अभी जब हम जेपीएससी परीक्षा के बारे में बात कर रहे हैं तो जेपीएससी सातवां से लेकर के सेवेंथ टू टेंथ जेपीएससी का फाइनल रिजल्ट आ चुका है। अब अगर आप जेपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको जुड़ जाना चाहिए जेपीएससी की तैयारी में। इलेवेंथ जेपीएससी की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो, क्योंकि एग्जामिनेशन बहुत जल्द एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन आने की उम्मीद है।
जेपीएससी परीक्षाओं में हर बार उठते विवाद को देखते हुए राज्य कैबिनेट ने Jharkhand combined civil services examination rule 2021 को मंजूरी दी। अब जेपीएससी इसी नियमावली से परीक्षाएँ आयोजित करेगा और इसी आधार पर परीक्षा के कैलेंडर जारी होंगी और नियुक्तियाँ भी हो सकेंगी। आगे देखिए, 3 फरवरी 2021 को कैबिनेट के द्वारा जो फैसला लिया गया, जेपीएससी में उम्र की छूट, जेपीएससी में उम्र की छूट टीएसी नियमावली मंजूर, मतलब टर्म्स एंड कंडीशन, उम्र की छूट ये है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, हेमंत सरकार ने जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा की उम्र सीमा में 4 साल 7 महीने की छूट दी है। साथ ही एससी एसटी, एससी एसटी, बीसी और ईडब्ल्यूएस श्रेणी के अभ्यर्थियों के पद के 15 गुना भरने के लिए पीटी के क्वालिफाइंग मार्क्स में 8% से नीचे जाने का सीमा हटा दी गई है। सिविल सेवा परीक्षा में अधिकतम उम्र सीमा की कट ऑफ, सिविल सेवा परीक्षा में अधिकतम उम्र का कट ऑफ 1 अगस्त 2016 और न्यूनतम की 1 मार्च 2021 होगी। इसे याद रखिएगा, मतलब इतना कोई ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लिया गया है तो देख लेते हैं। टीएसी में 20 सदस्य होंगे। टीएसी यानी कि tribes advisory council, tribes advisory council. तो कैबिनेट ने टीएसी ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल में संशोधन कर झारखंड जनजातीय परामर्शदात्री नियमावली 2021 को के गठन को मंजूरी दे दी है। टीएसी में 20 सदस्य होंगे, मुख्यमंत्री अध्यक्ष होंगे और अनुसूचित जनजाति कल्याण मंत्री उपाध्यक्ष होंगे। याद रखिएगा कि यहां पर जो मुख्यमंत्री होंगे टीएसी के, वो यानी कि ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल के मुख्यमंत्री क्या होंगे, अध्यक्ष होंगे। और उपाध्यक्ष कौन होगा, तो उपाध्यक्ष होगा अनुसूचित जनजाति कल्याण मंत्री, इसके उपाध्यक्ष होंगे। इसके अलावा इसमें 18 सदस्य होंगे और कुल मिलाकर टीएसी में 20 सदस्य होंगे। इसमें 15 राज्य के एसटी विधायक होंगे, 15 राज्य के एसटी विधायक होंगे और 3 ट्राइब्स मामलों के विशेषज्ञों का चयन मुख्यमंत्री करेंगे। आगे देखिए, वृद्ध और बीमार कलाकारों को, वृद्ध और बीमार कलाकारों को हर माह 4000 रुपये पेंशन दिए जाने की घोषणा कैबिनेट ने की है। राज्य, राज्य के श्रेष्ठ एवं बेहतरीन अस्वस्थ या वृद्ध कलाकारों की पेंशन 1000 रुपये प्रति माह से बढ़ाकर 4000 रुपये कर दी गई है, कर दी जाएगी। हेमंत, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कला, संस्कृति, खेलकूद तथा युवा कार्य विभाग की पेंशन राशि में वृद्धि के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अब इसे मंत्रिमंडल की स्वीकृति के लिए रखा जाएगा। आगे देखते हैं कि जो यहां पर घायल को, घायल को अस्पताल पहुंचाने पर पूछताछ नहीं, इनाम मिलेगा। देखिए, पहले क्या होता था कि अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता था रोड पर तो लोग क्या डर करके, अरे हम लेकर के जाएंगे तो हमें ही, हमसे ही पुलिस पूछताछ करेगी, तरह तरह के बख-, बखेड़ाबाजी होगा। तो ये सबको हटाते हुए, चूंकि घायल को उठा करके आप जल्दी से जल्दी अस्पताल पहुंचाएंगे, अगर एक्सीडेंट के एक घंटे पहले तक, एक एक्सीडेंट के एक घंटे समय जो गोल्डन आवर होता है उसमें अगर आप लेकर के जाते हैं तो उसके जान बचने की संभावना बहुत रहती है। उसी समय में अगर आप पहुंचा देते हैं तो अब आपसे पूछताछ नहीं बल्कि इनाम मिलेगा। तो देखिए, मंत्रिपरिषद ने गुड गुड समारिटन पॉलिसी के को स्वीकृति दे दी है। याद रखिएगा, मंत्रिपरिषद ने गुड समारिटन पॉलिसी को स्वीकृति दे दी है। इसके तहत झारखंड में सड़क दुर्घटनाओं में घायल व्यक्तियों की सहायता के लिए अस्पताल पहुंचाने वाले से उसके बारे में पूछताछ नहीं की जाएगी और इसके अतिरिक्त ऐसे नेक नागरिकों को सरकार की ओर से दो हजार रुपये प्रोत्साहन राशि भी दी जाएगी। यहां से क्या इंपॉर्टेंट है कि दो हजार रुपये राशि दी जाएगी। दूसरा यहां पर यह है कि घायल को लेकर के जाने वालों को उसे पूछताछ नहीं, और तीसरा है कि मंत्री परिषद ने गुड समारिटन पॉलिसी, ये जो पॉलिसी है वो गुड समारिटन पॉलिसी है। लापता के परिजनों को भी नौकरी मिल सकेगी। याद रखिएगा, अब अनुकंपा के आधार पर राज्य सरकार की नौकरी सिर्फ मृतक के परिवार के परिजनों को ही नहीं बल्कि सात साल के लापता कर्मियों के आश्रितों को भी मिल सकेगी। इसके अलावा ऑटोनॉमस बॉडी जैसे नगर निगम आदि में अनुकंपा के मामले में राज्य या जिला स्तर पर नहीं बल्कि संस्था स्तर पर ही निपटाए जा सकेंगे। तो यहां से ये याद रख लीजिएगा कि लापता के परिजनों को भी अब नौकरी मिल सकेगी। राज्य भर की हर पंचायत में पांच चापानल दिए जाएंगे, ये भी कैबिनेट में फैसला लिया गया है। ठीक है, तो ये झारखंड कैबिनेट के सारे के सारे फैसले हैं, पूछे जाते हैं। राज्य, राज्य भर की हर पंचायत में पांच चापानल दिए जाएंगे। तो राज्य के चार हजार तीन सौ चौहत्तर ग्राम पंचायतों में सबसे पहले यही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि राज्य भर में राज्य में कितने ग्राम पंचायत हैं, तो चार हजार तीन सौ चौहत्तर हैं और उसमें से पंचायतों में आठ अठारह हजार चार सौ इकतीस लाख रुपए की लागत से इक्कीस हजार आठ सौ सत्तर टोलों में चापानल लगेगा। यहां पर यह इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कितने राशि, कितनी राशि के, से ये काम होगा, तो अठारह हजार चार सौ इकतीस लाख रुपए। ठीक है, कितने टोलों में? इक्कीस हजार आठ सौ सत्तर टोलों में, और ग्राम पंचायत तो चार हजार तीन सौ चौहत्तर। वर्ष दो हजार आठ से दस तक प्रति पंचायत पांच चापानल की व्यवस्था समाप्त कर दी गई थी। अब चार हजार तीन सौ चौहत्तर ग्राम पंचायतों में कुल इक्कीस, दो लाख अठारह हजार सात सौ दो टोलों की दो लाख अठारह हजार सात सौ दो टोलों को चापानलों से आच्छादित करने के लिए एक सौ चौरासी पॉइंट तीन एक करोड़ रुपए का योजना एवं व्यय की स्वीकृति दी गई। आगे देखिए लिखा हुआ है विस्थापितों को जमीन के बदले अंक दिए जाएंगे। देखिए विस्थापितों को जमीन के बदले क्या दिया जाएगा, तो यहां से देखते हैं कि जल संसाधन विभाग के, के वर्ग तीन के पदों की नियुक्ति नियमावली के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। अब क्या है कि इसमें विस्थापित लोगों को उनसे ली गई जमीन के अनुसार अंक दिया जाएगा। देखिए अगर कोई विस्थापित लोग हैं और उनके जमीन लिए जाएंगे तो उनके अनुसार उसको अंक दिया जाएगा, स्कोर दिया जाएगा और वन पॉइंट नाइन नाइन एकड़ जमीन के बदले दो ग्रेस अंक, तीन से चार एकड़ के लिए पांच अंक और पांच एकड़ से अधिक जमीन के बदले दस अंक मिलेंगे। ये स्कोर क्या है इसके बारे में आगे कभी आपको बता देंगे। अब हर वृद्ध गरीब को मिलेगी पेंशन। देखिए अब हर वृद्ध यानी कि जो बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं उनको, हर बुजुर्ग लोग को अब क्या होगा, पेंशन मिलेगा। झारखंड के करीब तीन पॉइंट तीन पॉइंट छह पांच लाख अतिरिक्त वृद्धों को पेंशन देने के प्रस्ताव पर क्या हुआ, मोहर लग गई है। मुख्यमंत्री राज्य पेंशन योजना अंतर्गत शत प्रतिशत पात्र व्यक्तियों को पेंशन दिया जाएगा। अब सात पॉइंट तीन जीरो लाख वृद्धों को पेंशन योजना का लाभ मिल सकेगा। याद रखिएगा सात पॉइंट तीन जीरो लाख यानी कि सात लाख तीस हजार वृद्धों को पेंशन योजना का लाभ मिल सकेगा। दिव्यांग, परित्यक्ता, विधवा या फिर बुजुर्ग को लाभ देने में कोई अड़चन आए तो विभाग योजना से संशोधन का प्रस्ताव लाएगा। आगे देखते हैं, पैसों से जुड़े मामलों में तेज होगी सुनवाई। कैबिनेट के एक अन्य फैसले में एक अन्य फैसले में झारखंड के हर एक जिले में एक एक सिविल जज न्यायालय, जिला न्यायाधीश स्तर के एक एक न्यायालय गठन करने और जिला न्यायाधीश स्तर के न्यायालय को सिविल जज को, कोटि में वाणिज्यिक न्यायालय द्वारा पारित आदेश न्यायाधीश के विरुद्ध अपील श्रवण की शक्ति प्रदान की गई है। तो याद रखिएगा कि पैसों से जुड़े मामले अब तेजी से सुने जाएंगे। अब आगे देख लेते हैं कि इसके अलावे कुछ अन्य फैसले थे, उनको देखते हैं कि इसके अलावे क्या अन्य फैसले हैं। तो सीधे 103 जेनेरिक दवा खरीद सकेंगे अस्पताल। देखिए सीधे जो जेनेरिक दवाओं को खरीद सकेंगे अस्पताल और बिरसा मुंडा हवाई अड्डा का होगा विस्तार। देखिए अन्य कैबिनेट फैसलों के बारे में अगर बात करें तो ये 3 फरवरी 2021 को जो कैबिनेट में फैसले लिए गए हैं उसके बारे में बात है कि जेनेरिक दवाओं को 103 जेनरिक दवाएं खरीद सकेंगे अस्पताल। वहीं पर बिरसा मुंडा हवाई अड्डा का विस्तार होगा। रांची में स्थापित होगा ठोस अवशिष्ट प्लांट। बिजली सब्सिडी के लिए 1000 करोड़ रुपए की मंजूरी, दो सौ चार पॉइंट जीरो छह करोड़ रुपया ऋण लिया जाएगा, लोन लिया जाएगा पथ निर्माण विभाग के अंतर्गत। और 11 ग्रामीण पुल परियोजना के लिए, किसके लिए, 11 ग्रामीण पुल परियोजना के लिए दो सौ दो सौ चार पॉइंट जीरो छह करोड़ ऋण योजना ऋण लिया जाएगा पथ निर्माण विभाग के अंतर्गत। दस सौ सत्तावन करोड़ का लोन लिया जाएगा सोना कन्हर सिंचाई परियोजना के लिए नाबार्ड से। देखिए नाबार्ड से कितने ऋण लिए, लोन लिया जाएगा, दस सौ सत्तावन करोड़ सोना कन्हर सिंचाई परियोजना के लिए। आगे देखते हैं 25 फरवरी 2021 को जो कैबिनेट में जो फैसले लिए गए उसके बारे में देखते हैं। आंदोलनकारियों की पेंशन व मनरेगा मजदूरी में वृद्धि। आंदोलनकारियों की पेंशन तथा मनरेगा मजदूरी में वृद्धि को कैबिनेट ने दिया है, कैबिनेट में फैसला हुआ है। झारखंड आंदोलनकारियों की पेंशन बढ़ेगी और दिवंगत आंदोलनकारियों के आश्रितों की सीधी नियुक्ति होगी। साथ ही करीब 30 लाख मनरेगा मजदूरों की मजदूरी 31 रुपया बढ़ाई जाएगी। याद रखिएगा ये वाला पॉइंट कि जो मनरेगा मजदूरों की मजदूरी जो है 31 रुपया बढ़ाई जाएगी। वहीं पर राज्य सरकार मनरेगा मजदूरों को झारखंड में निर्धारित न्यूनतम मजदूरी 225 रुपए देगी। इससे मजदूरी में सीधे 31 रुपये बढ़ जाएगी और केंद्र की ओर से मनरेगा मजदूर को एक चौरानवे रुपया निर्धारित है। आगे देखिए, सार्वजनिक स्थान पर सिगरेट गुटखा सेवन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक स्थानों पर तंबाकू उत्पाद जैसे कि सिगरेट, गुटखा, खैनी आदि का सेवन करने पर प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है। तो याद रखिएगा, अगर आप भी बिमल पान जो आप सुनते होंगे कि बोलो जुबा केसरी, अगर आप हैं तो उस प्रकार के काम नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपको जुर्माने के जुर्माने स्वरूप एक हजार रुपये फाइन किया जा सकता है। दूसरी ओर सरकार ने हुक्का बार पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने का भी निर्णय लिया है। उद्यमियों और हाई वोल्टेज उपभोक्ताओं पर लगेगा ग्रीन सेस। की ग्रीन सेस क्या है? तो उद्यमियों और हाई वोल्टेज उपभोक्ताओं पर ग्रीन सेस लगेगा। राज्य में अब 33 किलो वोल्टेज 33 किलो वोल्टेज या इससे अधिक वोल्टेज पर बिजली कनेक्शन वालों पर ग्रीन सेस लगाने का निर्णय लिया गया है। देखिए, वैसे उपभोक्ता जिसको ज़्यादा बिजली की जरूरत है, ज़्यादा बिजली उपभोक्ता वो मतलब हाई वोल्टेज बिजली उसको चाहिए, अगर वो कोई इंडस्ट्री छोटा मोटा इंडस्ट्री लगाएगा या फिर इस तरह का, तो उसे ज़्यादा बिजली चाहिए, तो 33 किलो वोल्टेज या फिर इससे अधिक वोल्टेज पर बिजली कनेक्शन वालों को ग्रीन सेस लगाने का निर्णय लिया गया है। कैबिनेट ने राज्य में विद्युत यानी कि नवीकरणीय ऊर्जा को छोड़कर उसके क्रय तथा विक्रय पर उपकर यानी कि जो अलग से जो टैक्स के ऊपर टैक्स लगाया जाता है जिसे सेस कहा जाता है, उसे निर्धारित करने के लिए झारखंड हरित ऊर्जा उपकर विधेयक 2021 को स्वीकृति देती है। देखिए, उद्यमी, इंडस्ट्रियलिस्ट और हाई वोल्टेज जो कस्टमर है, जो कंज्यूमर्स हैं, उनके लिए अब टैक्स के ऊपर टैक्स सेस कर सेस लगाया जाएगा और उस, उसके लिए झारखंड हरित ऊर्जा उपकर विधेयक 2021 को स्वीकृति दे दी गई है। झारखंड के वैसे पावर प्लांट जिसमें राज्य सरकार का इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी नहीं है या फिर जो राज्य सरकार के अधीन नहीं है, जो राज्य के अंदर झारखंड सरकार के उद्यम उपक्रम को छोड़कर दूसरों को बिजली आपूर्ति करते हैं, उन पर प्रति यूनिट 15 पैसा ग्रीन सेस लगेगा। तो देख लीजिए, वैसे पावर प्लांट जिस पर झारखंड सरकार का पूरी तरह से मतलब कंट्रोल नहीं है या फिर जो बाहर से आकर के यहाँ पर झारखंड में बिजली नहीं देते हैं, उस प्रकार के उपक्रम को क्या करेंगे, प्रति यूनिट एक यूनिट पर 15 पैसा ग्रीन सेस लगेगा, अलग से टैक्स लगेगा। तो आगे देखिए, आंदोलनकारियों के आश्रितों को आरक्षण मिलेगा। देखिए, जो आंदोलनकारी हैं, झारखंड आंदोलनकारी, जो झारखंड राज्य के जो आंदोलनकारी हैं, उस पर जो डिपेंडेंट्स हैं, आश्रितों को आरक्षण मिलेगा। मंत्रिमंडल ने झारखंड आंदोलनकारियों के आश्रितों को सरकार के सरकार के तृतीय और चतुर्थ पदों पर 5% क्षैतिज आरक्षण देने का फैसला लिया है। यानी कि डायरेक्ट 5% डायरेक्ट आरक्षण रिजर्वेशन दिया जाएगा। और रिजर्वेशन किसमें दिया जाएगा, तो हवा में दिया जाएगा। इसीलिए क्योंकि यहां कोई वैकेंसी है, है ही नहीं, और वैकेंसी है तो कोर्ट है, कचहरी है, किसी भी प्रकार का, तो ये रिजर्वेशन यहां पर इस प्रकार से दिया जाएगा। चलिए, इनकी पेंशन भी सात हजार रुपये तक कर दी गई है। पहले पेंशन पांच हजार रुपये तक थी। और साथ ही झारखंड आंदोलनकारियों को चिन्हित करने के लिए पूर्व में गठित आयोग ने पुनर्गठन की स्वीकृति दे दी है। आगे देखिए, आठवीं के छात्रों को साइकिल मिलेगा, ऐसा बोला गया है कि आठवीं के छात्रों को साइकिल दिया जाएगा।
तो झारखंड के सभी सरकारी विद्यालय के वर्ग आठ में अध्ययन मतलब वर्ग आठ में पढ़ने वाले बच्चों को, चाहे वह अनुसूचित जाति का हो या अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक हो, पिछड़ा वर्ग के छात्र तथा छात्रों को निःशुल्क साइकिल वितरण किया जाएगा और इससे तीन लाख छात्रों को लाभ होगा। अब तक डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांजैक्शन जो होता है उसके माध्यम से साइकिल के राशि बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से दी जाती थी। आगे देखिए, चार जून दो हज़ार इक्कीस को, चार जून दो हज़ार इक्कीस को जो कैबिनेट के द्वारा फैसले लिए गए हैं, हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। चिकित्सकों, रिम्स में, रिम्स के चिकित्सकों को सातवां वेतनमान, रिम्स के चिकित्सकों के लिए सातवां वेतनमान की मंजूरी दे दी गई। एक अन्य फैसले के अनुसार रिम्स के चिकित्सकों यानी कि चाहे वह शैक्षणिक हो या फिर गैर शैक्षणिक के सातवें पुनर्रक्षित वेतनमान के पुनरीक्षण को मंजूरी दे दी गई है। तो अब रिम्स के चिकित्सकों को सातवें वेतनमान पर सैलरी मिलेगी। राज्य में निजी व्यवसायी बेच सकेंगे शराब। देखिए, ये वाला कैबिनेट का फैसला है कि जो राज्य में जो निजी व्यवसायी हैं, जो वो प्राइवेट जो बेचने वाले हैं वो शराब बेच सकेंगे। झारखंड में थोक शराब की बिक्री अब 2010 के पहले की तरह व्यवसायी कंपनियाँ या फर्म के माध्यम से हो सकेगी। ग्रामीण घरेलू बिजली के बकाया का ब्याज माफ। देखिए, ग्रामीण घरेलू बिजली के बकाया का ब्याज अब माफ हो जाएगा, ऐसा बोला गया है कैबिनेट के द्वारा। ग्रामीण घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को राहत देने के लिए आर ओ टी एस यानी कि वन टाइम सेटलमेंट स्कीम योजना को मंत्रिपरिषद ने मंजूरी दे दी है कि चलिए हटाओ, ब्याज वगैरह हटाओ, जो मेरा बनता है वो उठा करके लाओ और दे दो। अब ग्रामीण बिजली उपभोक्ता अपनी बकाया राशि बिना ब्याज अधिकतम चार किस्तों में भुगतान कर सकेंगे। आगे देखिए, गेतल सूद डैम, गेतल सूद डैम पर 100 मेगावाट का तैरता सोलर प्लांट लगाया जाएगा। गेतल सूद डैम पर 100 मेगावाट का तैरता सोलर प्लांट लगाया जाएगा। आगे देखिए, राज्य में जलाशयों पर तैरते सोलर जो प्लांट है उसको स्थापित किया जाएगा। पहले चरण में रांची के गेतल सूद जलाशय पर 100 मेगावाट क्षमता का floating power solar power plant लगाने की स्वीकृति मिल गई है। आगे देखिए, अब बहुत जल्द इसका काम भी शुरू होगा। उत्पादित सौर ऊर्जा सिकिदरी ग्रिड से रांची के घरों तक पहुंचेगी। यानी कि यहां पर जो गेतल सूद डैम में जो 100 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट लगाया जाएगा, इससे जो बिजली बनेगी वो कैसे आएगी रांची के घरों तक, तो वो आएगा किसके, सिकिदरी ग्रिड से रांची तक आएगी। गेतल सूद डैम के 1.6 स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र में 100 मेगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन करने के लिए सेकी संयंत्र लगाएगा और इससे निवेश विश्व बैंक करेगा। अच्छा, यहां पर जो गेतल सूद डैम में जो 100 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट लग रहा है, वहां पर जो इन्वेस्टमेंट है वो कौन कर रहा है, विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक कर रहा है। आगे देखिए, कैबिनेट की मुहर किस पर लगी है, चलिए देख लेते हैं। रसोईया, रसोईया सह, रसोईया सह सहायक।
सहायिकाओं को अब दो हजार रुपये मानदेय दिया जाएगा। देखिए, जो स्कूल में स्कूल में जो एमडीएम होता था, मिड डे मील, वहां पर जो बनाने वाली, जो भोजन बनाने वाली होती थी, उन सब रसोईया को अब दो हजार रुपये मानदेय दिया जाएगा, पेमेंट सैलरी दिया जाएगा। केंद्र प्रायोजित मध्याह्न भोजन योजना यानी कि जो सेंट्रल के द्वारा चलाया जाता है ये मध्याह्न भोजन योजना, ये राज्य सरकार की योजना नहीं है, याद रखिएगा। इसके अंतर्गत कार्यरत भोजन पकाने वाली रसोईया सह सहायिकाओं को 1 अप्रैल 2021 से 2000 रुपये मानदेय मिलेगा। विभाग अलग किए गए, कौन कौन से विभाग? तो देखिए, ग्रामीण विकास विभाग को, ग्रामीण विकास विभाग को बांटकर ग्रामीण विकास विभाग और ग्रामीण कार्य विभाग और पंचायती राज विभाग बनाया गया। देखिए, ग्रामीण विकास विभाग एक था, उसको बांट करके तीन अलग अलग विभागों में बांट दिया गया है, ग्रामीण विकास विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग और पंचायती राज विभाग। देखिए, इसी प्रकार योजना सह वित्त विभाग को भी अलग करते हुए, देखिए इसके प्रकार योजना सह वित्त विभाग को अलग करते हुए योजना एवं विकास विभाग अलग कर दिया गया और वित्त विभाग को अलग बना दिया गया। देखिए, योजना सह वित्त विभाग एक था, अब उसको अलग अलग कर दिया गया है, योजना एवं विकास विभाग तथा वित्त विभाग अलग अलग कर दिया गया है। तो याद हो गया होगा अभी तक। बिजली इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 10 करोड़ रुपए की मंजूरी। भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा संपोषित दीनदयाल उपाध्याय, भारत सरकार दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना के अंतर्गत भारत सरकार के द्वारा ये जो दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना है ये भारत सरकार के द्वारा चलाया जाता है और इसके अंतर्गत एडिशनल इंफ्रास्ट्रक्चर कार्य के लिए एक हजार सतहत्तर पॉइंट सात जीरो करोड़ की प्रशासनिक स्वीकृति दी गई। इसमें साठ प्रतिशत केंद्रांश, मतलब सात प्रतिशत जो पैसे हैं वो केंद्र देगा, छह सौ छियालीस पॉइंट छह दो करोड़ एवं चालीस परसेंट राज्य का, राज्य देगी, चार सौ इकतीस पॉइंट जीरो आठ करोड़ की स्वीकृति दे दी गई है। आगे देखिए, 22 जून 2021 को जो कुछ कैबिनेट के द्वारा फैसला हुआ है, ग्रामीण आबादी का ड्रोन से सर्वे होगा और खूंटी से होगा शुरुआत। देखिए, कैबिनेट ने, झारखंड कैबिनेट ने पंचायती राज मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रारंभ की गई शत प्रतिशत योजना स्वामित्व, स्वामित्व यानी कि survey of vigilance and mapping with improvised technology in village area को झारखंड में लागू करने की स्वीकृति दे दी है। इसके तहत सूबे के ग्रामीण आबादी वाले क्षेत्र का ड्रोन से सर्वे होगा और उसका सीमांकन किया जाएगा। पायलट प्रोजेक्ट के तहत सबसे पहले खूंटी से इसकी शुरुआत होगी। तो ये जो ग्रामीण आबादी का ड्रोन से शुरुआत सर्वे किया जाएगा उसका सबसे शुरुआत पहले कहां से होगा? खूंटी से। देखिए, 29 जून 2021 को कौन सा आया फैसला? पेंशन मद से चार फीसदी सरकारी अंशदान बढ़ा। देखिए, पेंशन मद से में जो है चार फीसदी, चार परसेंट जो है सरकारी अंश यानी कि सरकारी अंशदान बढ़ गया है। राज्य सरकार में 1 दिसंबर 2004 से नियुक्त हुए एक करीब करीब एक लाख कर्मियों को लाभ मिला है। नेशनल पेंशन सिस्टम में कवर होने वाले कर्मियों की पेंशन राशि में मूल वेतन और महंगाई भत्ते का योग 14 परसेंट अंशदान, चौदह परसेंट, चौदह प्रतिशत अंशदान जो है अब सरकार करेगी। अब तक कर्मियों के बराबर ही सरकार 10 फीसदी अंशदान करती थी, यानी कि जो पेंशन होता था उसमें कर्मियों का 10 परसेंट और राज्य सरकार 10 परसेंट, लेकिन राज्य सरकार अब 14 परसेंट करेगा और इसमें 1 जुलाई 2021 से 1 जुलाई 2021 से 4 प्रतिशत की बढ़ोतरी का फैसला किया गया है। फसल क्षति होने पर किसानों को तत्काल राहत दिया जाएगा। फसल के लॉस होने पर या फिर फसल क्षति होने पर किसानों को तत्काल राहत। कैबिनेट ने झारखंड राज्य फसल राहत योजना के लिए झारखंड कैबिनेट ने झारखंड राज्य फसल राहत योजना के लिए 25 करोड़ के कॉपर्स फंड को कॉपर्स फंड को भी मंजूरी दे दी है और इससे किसानों को किसानों को फस किसानों को फसलों की क्षति पर तत्काल राहत मिल सकेगी। देखिए यहाँ पर है क्या, ये जो आदिवासियों के सामाजिक आर्थिक संरक्षण के विकास के लिए 25 लाख तक का लाभुक समिति करेगी। देखिए अब देखिए यहाँ पर क्या कहता है कि राज्य में आदिवासियों के सामाजिक आर्थिक स्थल के संरक्षण और विकास के लिए 25 लाख रुपये तक के काम लाभुक समितियों के माध्यम से कराया जा सकेगा। आदिवासियों के धार्मिक स्थल जैसे कि सरना, हड्डियां दफन करने वाले कब्रिस्तान, मसना आदि का संरक्षण और विकास में जुड़े 25 लाख तक के कार्यों को लाभुक समिति के माध्यम से कराने के लिए नियमावली में बदलाव किया गया है। 25 लाख से अधिक के कार्य को निविदा के माध्यम से कराया जाएगा। अब सिर्फ घेराबंदी नहीं, 5 करोड़ तक के काम होंगे। देखिए यहां पर कहता है कि इस योजना के इस योजना के लिए नवासी एटी नाइन करोड़ रुपए का बजट रहता था। अब इस योजना को वृहत रूप देते हुए 200 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है और प्रति इकाई अधिकतम 5 करोड़ रुपए खर्च किए जा सकेंगे। आगे देखिए 6 जुलाई 2021 को झारखंड कैबिनेट के द्वारा किए गए फैसले। नई उद्योग नीति को मंजूरी दे दी गई है। 5 लाख को रोजगार का लक्ष्य। देखिए यहां पर है सूबे के में 5 लाख को रोजगार और 1 लाख करोड़ के इन्वेस्टमेंट का लक्ष्य रख लक्ष्य रख बनी झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति। याद रखिएगा झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 के तहत 5 लाख लोगों को रोजगार तथा 1 लाख करोड़ के इन्वेस्टमेंट का लक्ष्य रखा गया है और कैबिनेट ने 6 जुलाई 2021 को 6 जुलाई 2021 को इसकी मंजूरी दे दी और यह एक अप्रैल 1 अप्रैल 2021 से 5 वर्षों तक के लिए लागू होगी। इस नई नीति में 5 सेक्टरों जैसे कि textile and apparel, automobile, auto components and electric vehicle, agro food and meat processing, pharmaceuticals and electronic system design and manufacturing पर सर्वाधिक फोकस किया गया है। इसके अलावा स्टार्टअप एंड इंक्यूबेशन सेंटर तथा शिक्षा व तकनीकी संस्थान, हेल्थ केयर, पर्यटन, आईटी, ब्रुअरी एंड डिस्टिलरी पर भी जोर रहेगा। आप इसे एक बार या दो बार ध्यान से सुनिएगा, आपको सारा कुछ याद हो जाएगा। देखिए एमएसएमई।
इस जो स्मॉल इंटरप्राइजेज होता है एमएसएमई में 25% तक अनुदान का प्रावधान सूबे में 1 अप्रैल 2021 से लागू की गई नई झारखंड औद्योगिक सूबे में 1 अप्रैल 2021 से लागू की गई नई झारखंड औद्योगिक एवं नई झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 के माध्यम से एमएसएमई क्षेत्र में निवेश के हिसाब से 25% तक अनुदान का प्रावधान किया गया है। यह लाभ निवेशकों इन्वेस्टर्स को 1 करोड़ रुपए की लागत को मानक मानते हुए छोटी इकाई के लिए 5 करोड़ और मध्यम इकाई के लिए 10 करोड़ की लागत पर मिलेगा। याद रहेगा, देखिए यह लाभ जो है, जो यह लाभ यानी कि 25% तक जो अनुदान जो दिया जाएगा, यह लाभ किसको दिया जाएगा? 1 करोड़ रुपए की लागत को स्टैंडर्ड माना जाएगा और छोटी इकाई के लिए 5 करोड़ और मध्यम इकाई के लिए 10 करोड़ की लागत पर मिलेगा। एमएसएमई को अगले 5 वर्षों के लिए स्टेट जीएसटी से 100% छूट मिल जाएगी। एमएसएमई को अगले 5 वर्षों के लिए स्टेट जीएसटी से 100% यानी कि झारखंड का जो स्टेट जीएसटी लगता था एसजीएसटी, उससे 100% छूट मिल जाएगी और यह छूट बड़ी इकाइयों को 7 वर्षों के लिए देय होगा। इसी प्रकार मेगा यूनिटों को 9 वर्षों के लिए स्टेट जीएसटी पर छूट दी जाएगी। आगे देखिए, अस्पताल खोलने पर 25% तक इंसेंटिव दिया जाएगा। सूबे में यानी कि झारखंड में अस्पताल खोलने पर इंसेंटिव का भी प्रावधान किया गया है। जो इंसेंटिव आपको मिलता है जब आप सैलरी लेते हैं तो उसमें जो इंसेंटिव मिलता है आपको एडिशनल, तो 25% तक इंसेंटिव भी मिलेगा सूबे में अस्पताल खोलने पर। देखिए, सुपर स्पेशलिटी अस्पतालों को कुल लागत पर 25% तक इंसेंटिव दिया जाएगा और इसके साथ ही इसके साथ ही आगे देखते हैं, इसके साथ ही 5 सालों के लिए ब्याज पर 5% सब्सिडी और स्टैंप ड्यूटी तथा निबंधन शुल्क, जो रजिस्ट्री शुल्क होता है, उसे पूरी तरह से माफ किया जाएगा। लोक कलाओं के संरक्षण के लिए गुरु शिष्य योजना, तो गुरु शिष्य योजना कौन सा योजना है? सबसे पहला यह झारखंड की योजना है। किसके लिए है? तो जो लोक कला है, जो आपका जो ट्रेडिशनल जो परंपरावादी कला है, लोक कलाओं को संरक्षण देने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए यह योजना है। गुरु शिष्य परंपरा के अंतर्गत प्रशिक्षण नियम 2021 को के गठन को मंजूरी दे दी है। गुरु शिष्य परंपरा के अंतर्गत प्रशिक्षण नियम 2021 को गठन को मंजूरी दे दी गई है। राज्य की विलुप्त होती हुई लोक कलाएं परंपराओं के संरक्षण एवं विकास के लिए योजना शुरू की गई है और इसके अंतर्गत एक वित्तीय वर्ष में 2 विधाओं का चयन होगा। गुरु को बारह हजार रुपये प्रति माह और उनके सहयोगी को सात हजार रुपये प्रति माह वेतन मिलेगा। अधिकतम 10 ट्रेनर रखे जाएंगे और एक इकाई को 4 वाद्य यंत्र दिए जाएंगे और प्रशिक्षण अवधि 2 वर्ष की होगी। नई उद्योग नीति में कुछ विशेष प्रावधान है, देख लीजिए। स्टाम्प ड्यूटी और निबंधन शुल्क जो रजिस्ट्री करवाते हैं, जो उसमें टैक्स लगता है, जो उसमें पैसे लगते हैं, जो उस शत प्रतिशत वापस किया जाएगा और यह सभी इकाइयों पर लागू किया गया है। आगे देखिए, बीआईएस से सर्टिफिकेशन के लिए ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो है बीआईएस से सर्टिफिकेशन के लिए 10 लाख रुपए की तक की लागत पर 100 परसेंट सरकार से सहायता दी जाएगी और यह भी सभी इकाइयों के लिए उपलब्ध होगा। नई उद्योग नीति की अधिसूचना जारी होने के दो वर्ष के अंदर खुलने वाले इकाइयों को, खुलने वाले यूनिट्स को पाँच फ़ीसदी की अतिरिक्त सब्सिडी दी जाएगी तथा बेवरेज तथा डिस्टिलरीज इकाइयों को पाँच वर्षों के लिए वैट यानी कि वैल्यू एडेड टैक्स जो होता है का 25 परसेंट वापस किया जाएगा। आगे देखिए 27 जुलाई 2021 को कुछ झारखंड कैबिनेट के द्वारा लिए गए फैसलों पर बात करते हैं। राज्य कर्मियों का भत्ता 11 प्रतिशत तक बढ़ा। झारखंड सरकार के राज्य कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। राज्य के करीब एक पॉइंट पचहत्तर लाख, एक पॉइंट सेवन फाइव, एक लाख पचहत्तर हजार राज्य कर्मियों को रुका हुआ महंगाई भत्ता जो डीए है एक जुलाई 2021 से 11 परसेंट बढ़कर 28 परसेंट मिलेगा। इसके बाद पहले कितना मिलता था? 17 परसेंट मिलता था, अब 11 परसेंट बढ़ करके 28 परसेंट डीए मिलेगा, महंगाई भत्ता मिलेगा। संपत्ति का निबंधन महंगा होगा, संपत्ति का रजिस्ट्रेशन महंगा होगा। राज्य में जमीन और प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री या फिर अन्य तरह के कानूनी समझौतों के लिए विभिन्न श्रेणियों में स्टैंप ड्यूटी जो है उसे बढ़ा दिया गया है। नवीं दसवीं के विद्यार्थियों को भी मिलेंगी किताबें। राज्य के हाई स्कूल में नवीं तथा दसवीं के छात्रों को भी अब निःशुल्क पाठ्य पुस्तक मिलेगा। वहीं पर झारखंड सरकार ने कैबिनेट की बैठक में स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के इस प्रस्ताव पर अपनी मंजूरी दे दी है। सरकार की मंजूरी के बाद नवीं और दसवीं में नामांकित और पढ़ रहे सभी दो, दो लाख अड़तालीस हजार छात्रों को निःशुल्क किताबें मिल सकेंगी। छात्राओं को पूर्व से ही किताबें मिल रही है, इससे पहले छात्रों को, छात्राओं को मिल रहा था, अब छात्रों को भी दिया जाएगा और नवीं दसवीं में पढ़ने वाले लगभग दो लाख अड़तालीस हजार छात्रों को निःशुल्क किताबें मिलेंगी। आगे देखिए, सौर ऊर्जा से रोशन होंगे 246 गांव। याद रखिएगा, सौर ऊर्जा से रोशन होंगे 246 गांव। राज्य में राज्य में दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना के अंतर्गत दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना जो कि केंद्र सरकार के द्वारा चलाया जाता है, उसके अंतर्गत विकेंद्रीकृत वितरित उत्पादन कार्यक्रम ऑफ ग्रिड के तहत 230 से बढ़कर 246 गांवों में सोलर पीवी माइक्रोग्रिड जो है एवं सोलर स्टैंड अलोन सिस्टम से बिजली पहुंचाई जाएगी और गांव की संख्या बढ़ने के कारण लागत 104.86 करोड़ से बढ़कर 109 करोड़ करने का प्रस्ताव मंजूर किया गया है। तो देखिए, अब बिजली जाए या ना जाए, सोलर ऊर्जा से गांव रोशन हो जाएंगे 246 गांव। डीवीसी, डीवीसी और एनटीपीसी को हर माह होगा भुगतान। देखिए, डीवीसी और एनटीपीसी जो दामोदर वैली कॉरपोरेशन है और NTPC national thermal power corporation से खरीदी गई बिजली का हर महीने सीधे राज्य सरकार के कोषागार से भुगतान किया जाएगा। और झारखंड बिजली वितरण निगम जो जेबीबीएनएल है, अनुदान के एवज में किए जाने वाले भुगतान के बदले सरकार यह राशि देगी। दोनों कंपनियों से प्रतिदिन कुल 1200 मेगावाट बिजली खरीदी जाती है। दोनों कंपनियां यानी कि डीवीसी और एनटीपीसी दोनों से प्रतिदिन कुल 1200 मेगावाट बिजली खरीदी जाती है। डीवीसी को 150 करोड़ और एनटीपीसी को 130 करोड़ का भुगतान हर महीने हो सकेगा। 5 अगस्त 2021 को कुछ जो किए गए हैं यहाँ पर कैबिनेट द्वारा फैसले, उसके बारे में बात करते हैं। दसवीं तथा बारहवीं झारखंड सरकार से तो ही नौकरी, कहता है दसवीं अगर बारहवीं अगर आप झारखंड से किए हैं तो ही आपको नौकरी मिलेगा। जेपीएससी लेगा अब एक परीक्षा, सॉरी जेएसएससी लेगा अब एक परीक्षा। 5 अगस्त 2021 को एक कैबिनेट ने फैसला लिया था जिसमें कि दसवीं तथा बारहवीं अगर आप झारखंड से करेंगे तो ही झारखंड में आपको नौकरी मिलेगी। बिल्कुल वाहियात फैसला, बिल्कुल बेबुनियाद फैसला है यह, एक बिल्कुल क्या कहें घटिया फैसला है। अगर दसवीं और बारहवीं झारखंड से नहीं करेंगे तो यहां नौकरी नहीं कर सकते, क्या ही बात। चलिए कोई नहीं, कैबिनेट बैठक में परीक्षा संचालन की पांच नियमावली को सरल करने के साथ तीन संचालन तीन संचालन संशोधन नियमावली 2021 के गठन के प्रस्ताव पर मुहर लगा दी। इसके तहत अब राज्य सेवा के अभ्यर्थियों की झारखंड की स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का होना अनिवार्य कर दिया गया है। आगे देखिए 25 अगस्त 2021 को क्या सब लिया गया। दलिया आधार पर नहीं चुने जाएंगे नगर निकाय प्रमुख। नगर निकाय प्रमुख को अब दलिया आधार पर नहीं चुने जाएंगे, जो पार्टी बेस्ड पर पार्टी बेस्ड नहीं चुने जाएंगे। राज्य में अब नगर निकायों के प्रमुख के चुनाव दलिया आधार पर नहीं होंगे। इसमें नगर निगम के मेयर और अन्य नगर निकायों के अध्यक्ष भी शामिल हैं। डिप्टी मेयर और दूसरे नगर निकायों के उपाध्यक्ष के वहां चुने गए पार्षदों के माध्यम से ही चुना जाएगा। तो याद रखिएगा, जो पार्टी बेस्ड पर अब जो नगर निकाय के प्रमुख नहीं चुने जाएंगे, बल्कि वहां पर चुने गए पार्षदों के माध्यम से चुना जाएगा। एक तरह से कह सकते हैं अप्रत्यक्ष विधि से अब यहां पर चुनाव होगा नगर निकायों के प्रमुख का। सर्किल रेट पर होल्डिंग टैक्स, देखिए राज्य के शहरी क्षेत्रों में भवनों पर होल्डिंग टैक्स अब सर्किल रेट के आधार पर वसूला जाएगा। इसके लिए सरकार ने झारखंड नगर पालिका अधिनियम 2011 की कुछ धाराओं में संशोधन से संबंधित नगर विकास एवं आवास विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। ऐसा करने वाला झारखंड महाराष्ट्र के बाद देश का दूसरा राज्य बन गया है। नई व्यवस्था के तहत आवासीय भवनों पर सर्किल रेट का 0.075% और गैर आवासीय भवनों पर 0.15% की दर से सालाना होल्डिंग टैक्स लगेगा। कुछ अन्य महत्वपूर्ण फैसले हैं, उनके बारे में देखते हैं। महापौर और अध्यक्ष को हटाने की शक्तियां भी पहले की तरह ही राज्य सरकार को दी गई है। महापौर और अध्यक्ष यदि निगम और परिषद की लगातार तीन बैठकों में बिना उपयुक्त कारण अनुपस्थित एब्सेंट रहते हैं या जानबूझकर कर्तव्यों का पालन नहीं करते हैं या कदाचार का दोषी पाए जाते हैं तो उन्हें हटाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। झारखंड सरकार कर्मियों को अब झारखंड सरकार कर्मियों को एम्प्लॉइज को अब केंद्र की तर्ज पर एचआरए यानी कि आवास भत्ता दिया जाएगा। इससे जुड़े प्रस्ताव पर कैबिनेट ने मुहर लगा दी है। राज्य कर्मियों को महंगाई भत्ता 25% से अधिक बढ़ने पर एचआरए शहरों की श्रेणी के आधार पर 27, 18 और 9% दिया जाएगा।
14 सितंबर 2021 की बात कर लेते हैं कि खनिज वाहनों पर लगेगा टोल टैक्स। देखिए, खनिज वाहनों पर अब टोल टैक्स भी लगेगा। झारखंड के खनन क्षेत्रों में खन से खनिज की ढुलाई करने वाले सभी कमर्शियल व्हीकल्स को बाहर बार इधर और उधर आने जाने के लिए छह सौ रुपया टोल टैक्स देना होगा। झारखंड के 22 जिलों में ई एफ I R थाना बनाया गया है। झारखंड के 22 जिलों में इलेक्ट्रॉनिक एफ I R मतलब कि डिस्टेंस एफ I R कर सकते हैं। राज्य में खूंटी और रामगढ़ को छोड़कर सभी 22 जिलों यानी कि झारखंड में 24 जिले हैं और खूंटी रामगढ़ को छोड़कर सभी 22 जिलों में ई एफ I R थाना खुलेंगे। आम लोग अज्ञात अभियुक्त के मामले में ऑनलाइन मुकदमा दर्ज करा सकेंगे। आगे देख लेते हैं कि गिरिडीह बनेगा, गिरिडीह बनेगा पहला सोलर सिटी और ऊर्जा से होगी बिजली की खपत, सौर ऊर्जा से होगी बिजली की खपत। देश के पहले सोलर सिटी के रूप में, देश के पहले सोलर सिटी के रूप में गिरिडीह का डेवलपमेंट किया जाएगा। गिरिडीह शहर के 41 मेगावाट बिजली उपयोग को सौर ऊर्जा से पूरा किया जाएगा। देखिए, गिरिडीह शहर को 41 मेगावाट बिजली का जरूरत है और इसको कहां से पूरा किया जाएगा, तो सौर ऊर्जा से, सोलर एनर्जी से पूरा किया जाएगा। शहर को सोलर सिटी के रूप में सिलेक्शन करने और विकसित करने के लिए 80.75 करोड़ की प्रशासनिक स्वीकृति कैबिनेट ने दे दी है और इससे रूफटॉप पावर प्लांट बिना बैटरी के लिए 40% केंद्र तथा राज्य जो है 3.75 करोड़ रुपए जेरेडा के अनुदान स्वरूप उपलब्ध कराया जाएगा। आगे देखिए 28 सितंबर 2021 की बात करते हैं। राज्य में खनिज उत्पादन, राज्य में खनिज उत्पादन और बिक्री करेगी सरकार। देखिए राज्य में खनिज उत्पादन और बिक्री भी सरकारी करेगी। झारखंड सरकार खनिजों का उत्पादन और उसकी बिक्री करेगी। झारखंड सिर्फ प्रदेश में, झारखंड सिर्फ प्रदेश में ही नहीं दूसरे राज्यों में भी खनिज ब्लॉकों की नीलामी में भाग लेगा और इसके लिए राज्य में झारखंड अन्वेषण और खनन निगम लिमिटेड के गठन को मंजूरी मिल गई है। देखिए झारखंड राज्य सरकार झारखंड में जो खनन क्षेत्र हैं या फिर जो खनिज उत्पादित होता है जिस जगह से, जिस एरिया से, ठीक है, जिस यूनिट से, वहां से तो उसका उत्पादन, खनिजों का उत्पादन तो करेगी, वहां सेल भी करेगी, लेकिन केवल अपने राज्य में ही नहीं, जब बल्कि झारखंड सरकार दूसरे राज्यों में भी, दूसरे ब्लॉक राज्य में खनिज ब्लॉकों की मतलब दूसरे राज्य में भी जो खनिज ब्लॉकों की नीलामी होगा उसमें भी भाग लेगा और बोली बढ़ चढ़कर लगा करके वो बेचेगा, फायदा कमाएगा, मतलब एक तरह से बिजनेस करेगा। कांके में ट्रांसपोर्ट नगर बनाया जाएगा। कांके में, रांची के कांके में स्थित, रांची के कांके स्थित सुकुर होटू में ईपीसी मॉडल पर ट्रांसपोर्ट नगर बनेगा। कैबिनेट ने इसके लिए मंजूरी दे दी है। उनचास पॉइंट आठ एक, उनचास पॉइंट आठ एक एकड़ जमीन पर बनने वाले ट्रांसपोर्ट नगर के लिए एक सौ तेरह करोड़ चौबीस लाख बाईस हजार छह सौ चौबीस रुपए की स्वीकृति दे दी है। अन्य कैबिनेट के कुछ अन्य फैसलों पर बात करते हैं। सरायकेला के चांडिल अनुमंडल चांडिल अनुमंडल में अनुमंडलीय न्यायालय के गठन की स्वीकृति दे दी गई है। वहीं पर राज्य में पायलट प्रोजेक्ट के तहत, पायलट प्रोजेक्ट मतलब जल्दी जल्दी काम कर, पायलट प्रोजेक्ट के तहत जन वितरण प्रणाली के तहत अब फोर्टिफाइड राइस का वितरण किया जाएगा और इसके लिए फोर्टिफिकेशन स्कीम लागू करने के लिए राज्य स्तर पर पीएमयू के गठन की स्वीकृति दे दी गई है। अब देखिए 21 अक्टूबर 2021 की झारखंड सचिवालय सेवा में नौकरी प्राप्त के लिए, नौकरी प्राप्ति के लिए राज्य से दसवीं तथा बारहवीं जरूरी है। झारखंड सचिवालय सेवा में राज्य विधि ज्ञान प्रयोगशाला सेवा में अब बहाली झारखंड के शैक्षणिक संस्थानों से न्यूनतम मैट्रिक तथा इंटर पास करने वाले अभ्यर्थियों को ही होगी। इन सेवा में आवेदन करने वाले स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान भी जरूरी होगा। ग्यारह मंत्रियों को 69.90 करोड़ में बनेगा बंगला। वाह रे वाह, ठीक है, इस पर ताली बजाने की आवश्यकता है। ग्यारह मिनिस्टर को का क्या होगा, सत्तर, लगभग सत्तर करोड़ रुपए में बनेगा बंगला। पढ़ने का इसे मन नहीं कर रहा। नगर विकास विभाग के अंतर्गत रांची स्मार्ट सिटी में कैबिनेट मिनिस्टर्स के लिए ग्यारह बंगले बनेंगे। बनाओ, इसके लिए करीब सत्तर करोड़ रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति दे दी गई है, उनहत्तर पॉइंट नाइन जीरो करोड़ रुपए की। राजधानी में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के लिए, राजधानी में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के लिए सत्ताईस पॉइंट चार दो करोड़। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय भारत सरकार की योजना trade infrastructure for export scheme के अंतर्गत वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की स्थापना रांची में किए जाने एवं राज्य के अंश के रूप में सत्ताईस पॉइंट बयालीस चार दो करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है तथा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में अंतर्राष्ट्रीय कारोबार से संबंधित सारी सुविधाएं एक ही परिसर में मिलेंगी। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यहाँ पर जो ग्यारह मंत्री को सत्तर करोड़ में आलीशान बंगला दिया जाएगा, थोड़ा उस पर भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को जो फैसले लिए गए हैं, देखिए पेंशन योजना को मंजूरी दे दी गई, डीए तीन फीसदी बढ़ा है। पेंशन योजना को मंजूरी और डीए जो है यानी कि महंगाई भत्ता तीन परसेंट बढ़ गया। कैबिनेट बैठक में यूनिवर्सल पेंशन योजना को मंजूरी दे दी गई तथा राज्य के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को महंगाई भत्ते में एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से तीन प्रतिशत तीन प्रतिशत की वृद्धि को हरी झंडी दे दी गई। इसके अलावा चौदह विभागों की नियुक्ति नियमावली को भी मंजूरी दे दी गई है। नियुक्ति प्रक्रिया के लिए नई नियमावली और पुरानी नियमावली के संशोधन में झारखंड के स्कूलों से मैट्रिक और इंटर होना अनिवार्य कर दिया गया है। देखिए कैबिनेट ने राष्ट्रीय सामाजिक सहायता, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम में केंद्र प्रायोजित पेंशन योजनाओं में संशोधन की स्वीकृति दे दी है और इसमें अठारह वर्ष से ऊपर के असहाय लोगों को पेंशन योजना का लाभ मिल सकेगा। पेंशन के रूप में एक हजार रुपये प्रति माह लाभुक की आर्थिक सहायता दी जाएगी और वर्तमान में राज्य में तेरह लाख सोलह हजार एक सौ लाभुक हैं जिन्हें विभिन्न योजनाओं के माध्यम से पेंशन दिया जाता है। कल्याण विभाग में चिकित्सा सहायता योजना को मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सहायता योजना के नाम से जाना जाएगा। इसमें वयस्कों को 3000 से 1000 तथा अवयस्कों को 1500 से 5000 तक का स्वास्थ्य अनुदान मिलेगा। सोना सोबरन धोती साड़ी योजना के लाभुक परिवारों को भी लाभ देने की स्वीकृति। देखिए, सोना सोबरन धोती साड़ी वितरण योजना के अंतर्गत मफतलाल इंडस्ट्री लिमिटेड मुंबई को छह महीने तक वस्त्र आपूर्ति की स्वीकृति दी गई। वहीं सोना सोबरन धोती साड़ी वितरण योजना सभी पात्र गृहस्थों के अलावा झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के लाभुक परिवारों को भी इस योजना का लाभ देने की स्वीकृति दे दी गई है। नवंबर 25 नवंबर 2021 की जो फैसले हैं उसे देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय फलक पर अब दिखेगा झारखंड, मतलब इंटरनेशनल लेवल पर अब झारखंड को दिखाया जाएगा। इसके लिए क्या किया जाएगा, देखिए झारखंड को वैश्विक यानी कि ग्लोबल लेवल पर, वैश्विक स्तर पर पहचान दिलाने के लिए चार विषयों पर 2.37 करोड़ की लागत से डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाई जाएगी। Wild life, adventure, people and culture, उसके बाद प्रिस्टीन झारखंड पर डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाने के लिए मनोनयन के आधार पर नेशनल ज्योग्राफिक का चयन किया गया है। इन फिल्मों को न्यूनतम 80 बार टीवी पर प्रसारण किया जाएगा। बैंक में सरकारी खाता खोलने पर का मापदंड तय करेगी समिति। आगे देखिए, सरकारी राशि पर किस बैंक में रखी जाएगी, सरकारी राशि किस बैंक में रखी जाएगी, किस बैंक में सरकार का खाता खोला जाएगा, यह तय करने के लिए कमेटी गठित करने का वित्त विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई और समिति के अध्यक्ष वित्त विभाग के सचिव अथवा विशेष सचिव होंगे। टेक्सटाइल पॉलिसी को अवधि विस्तार, टेक्सटाइल पॉलिसी को अवधि विस्तार मिला है। उद्योग विभाग की Jharkhand textile apparel apparel and footwear policy 2016 को 19 सितंबर 2021 से नई नीति अधिसूचित होने तक या फिर 18 सितंबर 2022 तक जो भी पहले हो उस अवधि तक विस्तार की स्वीकृति दे दी गई है। आगे देखिए, 9 दिसंबर 2021 को जो भी फैसले लिए गए हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं कि धान का पैसा समय पर देने के लिए कर्ज लेगी सरकार। धान का पैसा समय पर देने के लिए कर्ज लेगी सरकार। देखिए, सरकार ने वित्त वर्ष 2020-21 में अब तक का सर्वाधिक 8 लाख मीट्रिक टन, मीट्रिक टन धान खरीद का लक्ष्य रखा है और यह पिछली बार से 2 लाख मीट्रिक टन अधिक है। धान खरीद के इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पंद्रह सौ बावन करोड़ रुपए का कर्ज लेने का प्रस्ताव कैबिनेट की मुहर लग गई है और तय किया गया है कि किसानों से 2050 रुपये प्रति क्विंटल की दर से सामान्य ग्रेड और 2070 रुपये प्रति क्विंटल की दर से ए ग्रेड श्रेणी का धान खरीदा जाएगा। अब देखते हैं आगे क्या है कि 14 कॉलेजों का विकास विकास होगा और उसके लिए छप्पन करोड़ रुपए की मंजूरी मिल गई है। कैबिनेट की बैठक में कैबिनेट की बैठक में 9 दिसंबर 2021 को राष्ट्रीय उच्च स्तर उच्चतर शिक्षा अभियान रूसा के अंतर्गत 14 कॉलेजों के विकास के लिए छप्पन करोड़ रुपए मंजूर किए गए और हर कॉलेज को 4 करोड़ उपलब्ध किए जाएंगे। झारखंड में झारखंड में आ, 404 करोड़ रुपए की लागत से बनेगी छह सड़कें। याद रखिएगा, झारखंड में 404 करोड़ रुपए की लागत से छह सड़कें बनेंगी। राज्य में छह सड़कों का चौड़ीकरण और मजबूतीकरण किया जाएगा। छह सड़कों की कुल लंबाई 170 किलोमीटर है और इन सड़कों के पुनर्निर्माण पर करीब 404 करोड़ रुपए खर्च होंगे। 19 जनवरी 2022 की बात करें तो 21,000 छात्रों को मोबाइल टैब दिया जाएगा। देखिए, झारखंड सरकार राज्य के झारखंड सरकार राज्य के 136 कल्याण आवासीय विद्यालयों में पढ़ने वाले 21,000 छात्रों को मोबाइल टैब देगी और इसका लाभ कक्षा एक से बारहवीं तक के छात्रों को मिलेगा। सरकार इस पर 26.25 करोड़ रुपए खर्च करेगी। ये जो मोबाइल टैब दिया जाएगा, सरकार इसके लिए 26.25 करोड़ रुपए खर्च करेगी और राज्य सरकार की को राज्य सरकार की योजनाओं की जानकारी का प्रसार इसके लिए सरकारी स्कूलों को पहली से बारहवीं कक्षा तक के छात्रों को नोटबुक के पहले पन्ने पर सरकार की योजनाओं की जानकारी अंकित होगी। आगे देखिए, कई विभागों की नियुक्ति नियमावली में संशोधन मंजूर। कैबिनेट ने फैसला लिया है कि अब केंद्र प्रायोजित पोषाहार योजना में छह से छत्तीस माह के बच्चों, गर्भवती महिलाओं, कुपोषित बच्चों की टेक होम योजना के तहत सामान्य की बजाय फोर्टिफाइड चावल दिया जाएगा और इसके अलावा रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय में इकतीस नए पदों के सृजन को मंजूरी दे दी गई है। विधायक योजना अंतर्गत विधायकों की अनुशंसा पर जलापूर्ति योजनाओं के लिए उन उनसठ लाख रुपए खर्च को ऐच्छिक किया गया है। देखिए, यहाँ पर यह है कि कारखानों कारखानों में काम करने के दौरान सिलिकोसिस होने पर एक लाख रुपए दिए जाएगा। उन्होंने बताया कि फैसला यह लिया गया है कि कारखानों में काम करने के दौरान सिलिकोसिस बीमारी से, देखिए जो कारखाना में लोग काम करते हैं तो उन्हें एक बीमारी हो जाती है, सिलिकोसिस बीमारी से ग्रसित होने पर एक लाख रुपये और उसके मौत होने पर आश्रित को चार लाख रुपये दिए जाएंगे। साथ ही आयुर्वेदिक चिकित्सा पदाधिकारियों और आयुष आयुष चिकित्सकों की सेवानिवृत्ति की उम्र भी उम्र सीमा साठ से बढ़ाकर पैंसठ साल कर दी गई है। शराब का राजस्व, जो शराब पर रेवेन्यू होता है, उसको बढ़ाने को छत्तीसगढ़ सरकार की कंपनी का चयन। देखिए, राज्य में शराब के राजस्व में वृद्धि के लिए छत्तीसगढ़ राज्य मार्केटिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड के साथ राज्य सरकार ने एमयू मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन करेगी और राज्य के ब्रेवरेज कॉरपोरेशन के परामर्शी के तौर पर छत्तीसगढ़ की सरकारी एजेंसी का चयन किया गया है। गरीबों को सस्ते पेट्रोल हेतु जो C M C M A ports app launch किया गया है, C M A ports app launch किया गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड में गरीबों के लिए पेट्रोल सब्सिडी योजना के तहत निबंधन रजिस्ट्रेशन के लिए सीएम सपोर्ट क्या है, सीएम सपोर्ट ऐप लॉन्च किया है। मुख्यमंत्री ने 26 जनवरी को दुमका से इस योजना 26 जनवरी 2022 को दुमका से इस योजना का शुभारंभ करे किए हैं और योग्य लाभुक ऐप में रजिस्ट्रेशन कर लाभ ले सकेंगे। राशन कार्ड लाभुकों को अपने दोपहिया वाहनों के लिए प्रति माह अधिकतम 10 लीटर पेट्रोल के लिए प्रति लीटर 25 रुपये सब्सिडी, यानी दो अढ़ाई सौ प्रति माह उनके खाते में डीबीटी के माध्यम से चला जाएगा, डायरेक्ट चला जाएगा। और पारा पारा शिक्षक अब पारा शिक्षक नहीं कहलाएंगे बल्कि सहायक अध्यापक कहलाएंगे, असिस्टेंट टीचर कहलाएंगे। राज्य के छियालीस हजार सात सौ छिहत्तर प्रशिक्षित पारा शिक्षकों को टेट पास करने पर मानदेय में तीन हजार की अतिरिक्त वृद्धि होगी और यह राशि एक जनवरी से बढ़ोतरी की जा रही है। चालीस फीसदी की, चालीस फीसदी की राशि के अतिरिक्त होगी। देखिए, झारखंड सहायक अध्यापक अध्यापक की सेवा शर्त नियमावली 2021 में इसके प्रावधान है। इसे 19 जनवरी 2022 को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी और नियमावली के लागू होने के साथ राज्य ने बासठ हजार आठ सौ छिहत्तर पारा शिक्षक सहायक अध्यापक अब कहलाएंगे। इनकी सेवा 60 साल तक होगी, इनकी सेवा 60 साल तक होगी। इनमें अन्य कुछ फैसले लिए गए हैं, जैसे कि नंदिनी जलाशय योजना के तहत इसमें जो अन्य कुछ कैबिनेट के द्वारा फैसले लिए गए, नंदिनी जलाशय योजना के तहत मुख्य नहरों के अवशेष व उसका पुनरुद्धार पर छप्पन करोड़ सात लाख चौसठ हजार रुपए की खर्च को मंजूरी मिली है। एक से तीन साल के बच्चों को फाउंडेशन लिटरेसी के लिए के लिए केयर इंडिया का मनोनयन किया गया है। देखिए, एक से तीन साल बच्चों के लिए, एक से तीन साल तक के बच्चों के लिए फाउंडेशन लिटरेसी के लिए जो बेसिक शिक्षा है उसके लिए केयर इंडिया का मनोनयन किया गया है। आगे देखिए, 10 फरवरी 2022 को क्या इंपॉर्टेंट जो फैसले लिए गए उसके बारे में देखते हैं। झारखंड से मैट्रिक इंटर तो ही दे सकेंगे टेट। बहुत देख लीजिए, झारखंड से अगर आपने मैट्रिक और इंटर किया है तो आप अगर झारखंड के अगर हैं, लेकिन अगर किसी कारणवश या फिर झारखंड में आपने पढ़ाई नहीं की, अगर झारखंड से बाहर आपने पढ़ाई किया, दिल्ली में किया, आप कभी कोटा में चले गए, वहां पर आप इंटर कर लिए, तो इस प्रकार से अगर आप पढ़ाई करेंगे तो आपको यहाँ पर नौकरी नहीं देगी हेमंत अबुआ सरकार। ठीक है, आगे देख लो, इसका इंटर करने वाले सामान्य वर्ग के छात्र छात्रा शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी में शामिल हो सकेंगे। आरक्षण का लाभ पाने वाले अभ्यर्थी के मामले में इसे शिथिल किया गया है। इन्हें स्थानीय रीति रिवाज, भाषा और परिवेश की जानकारी होनी अनिवार्य होगी। वहीं समाज अध्ययन में कॉमर्स के लेखाशास्त्र और व्यापार अध्ययन को भी जोड़ा गया है। जेटेट जेटेट जो है परीक्षा संशोधन नियमावली 2022 के अनुसार अब टेट सर्टिफिकेट की मान्यता लाइफ टाइम रहेगा। 2013 और 16 के टेट के सर्टिफिकेट को भी यह मान्यता मिलेगी। पतरातू से उत्पादित बिजली राज्य के हर घर में पहुंचेगी। Patratu thermal super critical power plant से पैदा की जाने वाली बिजली को पूरे राज्य में पहुंचाने के लिए 400 किलो वोल्ट जो ट्रांसमिशन लाइन के रिंग नेटवर्क के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। यह दो चरणों में करीब 900 किलोमीटर के इन रिंग नेटवर्क के पहले चरण के लिए बाईस सौ करोड़ रुपए का प्रस्ताव लाया जाएगा। इसके लिए इक्कीस इक्कीस सौ इक्यासी पॉइंट नौ छह करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी गई है। Ring network Patratu power plant से उत्पादित बड़ी मात्रा में बिजली का बिजली को राज्य के हर घर तक पहुंचाएगी। आगे देखिए, संविदा कर्मियों को संविदा कर्मियों को महंगाई का भत्ता एक सौ छियानवे फीसदी हुआ। संविदा कर्मियों का महंगाई भत्ता एक सौ छियानवे फीसदी हुआ। राज्य सरकार के राज्य सरकार में संविदा के राज्य सरकार में संविदा के आधार पर यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर कार्य करते हैं लोग, उसके कर्मियों को महंगाई भत्ता अब एक सौ तेरह प्रतिशत से बढ़कर एक सौ छियानवे फीसदी दिया जाएगा। चालीस हजार कर्मियों को इसका लाभ होगा। कस्तूरबा स्कूल की शिक्षिकाओं का मानदेय बीस प्रतिशत बढ़ा। देखिए, राज्य में दो सौ तीन कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में शिक्षिकाओं और सत्तावन झारखंड बालिका आवासीय विद्यालयों में कार्यरत शिक्षिकाओं के मानदेय में बीस फीसदी वृद्धि के लिए अतिरिक्त राशि की व्यवस्था के प्रस्ताव पर मुहर लगा दी गई है और इसका लाभ सात सौ ग्यारह पूर्णकालिक शिक्षिकाओं और बारह सौ अन्य जो अंशकालिक शिक्षिकाओं को भी मिलेगा। Non timber non timber forest produce के लिए जो के लिए त्रिपक्षीय समझौता हुआ। राज्य के स्थानीय समुदायों को नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के, के प्रसंस्करण और मूल्यवर्धन का प्रशिक्षण, ट्रेनिंग और बाजार से जोड़ने के लिए त्रिपक्षीय समझौता होगा ताकि स्थानीय समुदायों का कल्याण हो सके। त्रिपक्षीय समझौता कल्याण विभाग, वन विभाग और भारतीय school of public policy, Indian school of business Hyderabad के बीच होगा, याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं इसमें क्या है जो आगे इंपॉर्टेंट है कि कॉपर्स फंड बीस करोड़ रुपए का खाद्य आपूर्ति विभाग के अंतर्गत कल्याण निधि नियमावली दो हज़ार सोलह के तहत दस करोड़ के कॉपर्स फंड को बढ़ाकर बीस करोड़ कर दिया गया है। दस करोड़ के कॉपर्स फंड को बढ़ाकर बीस करोड़ कर दिया गया है। वहीं पर कृषक पाठशाला के लिए इकसठ करोड़ रुपए की मंजूरी। कृषि पाठशाला और इसके परिधि में इसके परिधि में आने वाले गांव को बिरसा गांव के रूप में विकसित करने के लिए एक समेकित बिरसा ग्राम विकास सह कृषक पाठशाला योजना के क्रियान्वयन इंप्लीमेंटेशन के लिए इकसठ करोड़ रुपए की स्वीकृति दे दी गई है। पहले चरण में सत्रह कृषक पाठशाला विकसित किए जाएंगे और इस योजना का उद्देश्य फसल उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाना है। धोती साड़ी बांटने के लिए एक रुपया कमीशन। देखिए, खाद्य आपूर्ति विभाग खाद्य आपूर्ति विभाग की महत्वाकांक्षी योजना जो है सोना सोबरन धोती साड़ी योजना के अंतर्गत लाभुकों को वस्त्र वितरण के लिए प्रति वस्त्र एक रुपया डीलर को कमीशन दिया जाएगा। इस पर अगले छह माह के दौरान एक पॉइंट दो आठ करोड़ रुपए का खर्च आएगा और इस दौरान अनुमान है कि चौसठ लाख लाभुकों के बीच वस्त्र वितरण होगा। अब देख लेते हैं चौबीस फरवरी दो हज़ार बाईस की जो, जो फैसले हैं। विश्वविद्यालय कर्मियों को, विश्वविद्यालय एम्प्लॉइज, यूनिवर्सिटी एम्प्लॉइज को सातवां वेतनमान में पेंशन का लाभ मिलेगा। झारखंड कैबिनेट ने राज्य के विश्वविद्यालयों और अंगीभूत कॉलेजों में कार्यरत शिक्षकों और पदाधिकारियों को यूजीसी पैकेज के अनुरूप छठा पुनरीक्षित वेतनमान और सेवा शर्त में संशोधन की स्वीकृति दे दी है। तीन सौ चौंतीस थानों में अब तिरपन सौ दस सीसीटीवी कैमरे लगेंगे। तीन सौ चौंतीस थानों में तिरपन सौ पाँच हजार तीन सौ दस सीसीटीवी कैमरे लगेंगे। झारखंड के तीन सौ चौंतीस थानों में पाँच हजार तीन सौ दस सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। कैबिनेट की बैठक में इसकी मंजूरी दे दी गई है और सीसीटीवी कैमरे लगाने में राज्य सरकार को अठहत्तर पॉइंट जीरो आठ करोड़ रुपए खर्च आएंगे। मिडिल स्कूलों में मिलेगी कंप्यूटर की शिक्षा। अब मिडिल स्कूलों में भी कंप्यूटर की शिक्षा मिलेगी। झारखंड के मिडिल स्कूलों में कंप्यूटर की शिक्षा दी जाएगी और इसके लिए अंठावन पॉइंट एक छः करोड़ रुपए की स्वीकृति दे दी गई है। ज्ञानोदय योजना के तहत, ज्ञानोदय योजना के तहत 2021-22 से 2025-26 तक की योजना के लिए हर मिडिल स्कूल कंप्यूटर की शिक्षा सुनिश्चित कराई जाएगी। वहीं राज्य के 89 मॉडल स्कूलों में से चौरासी में आईसीटी लैब, स्मार्ट क्लास और स्कूलों के सुदृढ़ सुदृढ़ीकरण के लिए सरकार ने इकहत्तर पॉइंट दो तीन करोड़ की स्वीकृति दी है। 400 यूनिट से अधिक बिजली की खपत जो खपत जो सब्सिडी होगी बंद। देखिए, राज्य में 400 यूनिट से ज़्यादा बिजली खपत करने वाले उपभोक्ताओं को अब सब्सिडी नहीं मिलेगी। सरकार ने इसमें कटौती कर दी है और यह 1 अप्रैल से लागू होगा। कैबिनेट ने सोलर पॉलिसी 2022 को भी मंजूरी दी है और इस, इसमें सौर ऊर्जा नीति में 5 वर्ष में 4000 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन करने का लक्ष्य रखा गया है। सोलर पार्क के लिए सरकार जमीन निःशुल्क देगी, स्टाम्प ड्यूटी 100% फ्री होगा और सौर ऊर्जा में आम लोगों के लिए रूफ टॉप पॉलिसी में भी छूट दी गई है। देखिए, पंचायत चुनाव को हरी झंडी दी गई। देखिए, अभी हुआ है थोड़े दिन पहले पंचायत चुनाव, ठीक है। तो कैबिनेट में ने राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव कराने को मंजूरी दे दी। अब पंचायत राज्य विभाग चुनाव की तारीखों का ऐलान करेगा, ऐलान करेगा। देखिए, अब पंचायत राज्य विभाग चुनाव की तारीखों का ऐलान करेगा। तो पंचायत चुनाव हो चुका है। हम लोगों ने स्पर्धा पब्लिकेशन से जितने भी इसमें झारखंड कैबिनेट के फैसले थे उसको हम लोगों ने कर लिया है। आपको क्या करना है, इसे एक या दो बार बहुत ध्यान से सुनना है। इसके पीडीएफ को आपको परीक्षा हॉल्ट, एक मिनट, इसके पीडीएफ को आपको क्या करना है, परीक्षा हॉल्ट 247 के टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करके परीक्षा हॉल्ट याद रख लीजिएगा। पर आप जानते ही हैं, परीक्षा हॉल्ट 247 टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके वहां से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड करके उसे एक बार देखिए सामने से और इसके बाद इसे सुन लीजिए, आपको पूरा का पूरा याद हो जाएगा। और जैसे जैसे जो भी अच्छी अच्छी मैगजीन्स आएंगी आपको पूरा झारखंड करंट अफेयर्स दो मैगजीन से, जैसा कि मैंने कहा है एग्जाम से पहले आपको दो मैगजीन, पूरे दो मैगजीन जो उससे झारखंड करंट अफेयर्स करा दिया जाएगा। आपको ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है कि झारखंड करंट अफेयर्स कहां से करें, इसके लिए क्या सोर्स लाएं, कैसे करें, तो आपको कुछ नहीं सोचना, बस परीक्षा हॉल्ट 247 को लगातार फॉलो करते रहें। एग्जाम से पहले पहले आपको दो मैगजीन का वादा किया है, दो मैगजीन आपकी कवर करा दिए जाएंगे, अच्छे से कवर करा दिए जाएंगे और इसके पीडीएफ भी आपको दे दिए जाएंगे। आप वहां से उसे देख करके रिवाइज भी कर सकते हैं और इसके, इससे रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव है वो भी डाल दिया जाएगा ताकि आप उसमें, अ, आसानी से जो है, अ, अपने आप को, अ, जो है असेसमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में। जय।